Hello friends, baby को सर्दी में गोरा कैसे बनाएं, मेरा आज का टॉपिक यही है। बच्चे बहुत नाजुक होते हैं, बच्चों की स्किन बहुत ज़्यादा नाजुक होती है, इसलिए सर्दियों के मौसम में आपको बच्चे की स्किन की केयर कुछ ज़्यादा ही अच्छे से करनी पड़ती है। अक्सर सर्दियों में देखा गया है कि बच्चों या बड़ों की स्किन भी काली पड़ने लगती है, इसलिए आप अपने बच्चे की मसाज ज़रूर करिए, वो भी हल्के गुनगुने तेल से। मसाज करने से ब्लड सर्कुलेशन सही रहेगा और बच्चे की स्किन अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाएगी। लेकिन मसाज करने के बाद अपने बच्चे को आप नहलाइए ज़रूर। और अगर बहुत से जगह ऐसे होती है जहाँ बहुत ज़्यादा ठंडक पड़ती है, आप डेली नहीं नहला सकते हैं, तो ऐसे में बच्चे को वाइप ज़रूर करिए। और बच्चे को नहलाने या वाइप करने के बाद कोई अच्छा बॉडी लोशन जो बेबी मॉइस्चराइज़र आता है वो आप अपने baby को ज़रूर लगाइए, इससे उसमें नमी बनी रहेगी। और अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर का है तो उसको पानी भी आप अच्छे से देती रहिए, क्योंकि पानी की कमी ठंडक में काफ़ी हो जाती है। बच्चे क्या बड़े भी पानी पीना कम कर देते हैं, इस वजह से भी जो है स्किन ड्राई हो जाती है और काली पड़ने लगती है। और मसाज के बाद आप baby को एकदम खुला करके धूप में मत लिटाइए। धूप बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए, आप धूप में छोड़िए, लेकिन तेल मरने के तुरंत बाद आप अपने बच्चे को धूप में एकदम खुला मत लिटाइए, इससे भी उसकी स्किन काली पड़ने लगेगी। और एक छोटा सा मैं तरीका आपको बता रही हूँ, वो आप हफ्ते में एक बार कर सकती हैं। आप हफ्ते में एक बार अपने बच्चे को नहलाने से पहले थोड़ा सा बेसन, थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा बेबी ऑयल, जिससे आप अपने बच्चे की मसाज करती हैं वही ऑयल आप ले सकती हैं, और इस तीनों को मिला लें और बहुत हल्के हाथों से अपने baby को स्क्रब करें, उसकी स्किन को स्क्रब करें। लेकिन इसको भी थोड़ा सा गुनगुना कर लीजिएगा, क्योंकि ठंडक में ठंडा ठंडा लगेगा, इसलिए आप इसको भी हल्का सा गुनगुना कर लीजिएगा। और फिर स्क्रब करने के बाद कुछ देर बाद अपने बच्चे को नहला दें। ये हफ्ते में एक बार मैं बता रही हूँ, क्योंकि कहीं कहीं ज़्यादा ठंडक होती है और डेली बच्चों को नहीं नहलाया जा सकता है, इसलिए आप एक हफ्ते में एक बार कर सकती हैं। और उसके नहलाने के बाद baby को अच्छे से कोई अच्छी मॉइस्चराइज़र, बेबी मॉइस्चराइज़र क्रीम आप अपने baby को लगा दें, इससे baby की स्किन में निखार आएगा, इससे baby की स्किन काली नहीं पड़ेगी। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.